अस्सलाम वालेकुम। आज हमने अपना चैप्टर नंबर सेवन पढ़ना है, जिसमें हमने diphthongs पढ़ने हैं। तो हमने अपने फर्स्ट चैप्टर में क्या पढ़ा था कि हमने अपने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था कि Shorthand क्या है। Shorthand एक सिंबल बेस्ड लैंग्वेज है जो कि इंग्लिश की आवाज़ों को सुनते हुए बनाई गई है, ठीक है। उसके बाद हमने पढ़ा था कि इसमें ट्वेंटी फोर कॉन्सोनेंट्स हैं, ट्वेल्व वावल्स हैं और फोर diphthongs हैं। हमने अपने ट्वेंटी थ्री कॉन्सोनेंट्स पढ़ लिए, हमारा एक कॉन्सोनेंट रह गया एच, जो कि हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोगों ने अपने ट्वेल्व वावल्स भी पढ़ लिए। ट्वेल्व की बजाय हम लोगों ने टेन पढ़े हैं, क्योंकि मैंने आपको ट्रिक बता दी थी कि वो आ और ई वाले किस तरह से पढ़ने हैं, आ और ए, ठीक है। और दूसरा फिर ये फोर diphthongs आज हम लोगों ने पढ़ने हैं। diphthongs क्या थे, अगर आपको याद हो तो मैंने बताया था कि diphthongs जो हैं वो कम्बिनेशन ऑफ टू वावल्स हैं, ठीक है। diphthongs क्या हैं, कम्बिनेशन ऑफ टू वावल्स। देखिए यहाँ पे मैंने आपके लिए लिख दिए diphthongs combination of two vowels. कितने diphthongs हैं, फोर diphthongs, ठीक है। इन फोर diphthongs को हम लोगों ने पढ़ना है। सबसे पहला डिफ्थोंग है आई, सेकंड पे है आई, थर्ड है आओ और फोर्थ है you. Okay, जो आई वाला है उसको हम लोगों ने इस सिंबल से रिप्रेजेंट करना है, इस तरह और इस तरह, ठीक है। और जो आई है उसको हम लोगों ने इस तरह लिखना है। याद रखिए ऊपर वाली लाइन बिल्कुल सीधी होगी और नीचे वाली लाइन स्लांटेड होगी, ठीक है। साइज दोनों का बराबर होगा, लेकिन ऊपर वाली लाइन सीधी और नीचे वाली स्लांटेड। आओ जो है उसको यूं यूं लिखेंगे और ईयू ईयू जो है वो सेमी सर्कल है, यूं, ठीक है। अब इसकी एग्जांपल्स के थ्रू साउंड्स चेक कर लें किस तरह की साउंड्स है। जैसे कि है पाई, टाई, आई की साउंड आ रही है ना इसमें, पाई, टाई। तो इसका हमने पी का स्ट्रोक लिखना है और साथ में आई का सिंबल, टाई, टी का स्ट्रोक साथ में आई का सिंबल। तो अब आप लोग ये पूछेंगे कि इसको मैंने फर्स्ट प्लेस वावल मतलब अबव the line क्यों लिखा है इसको इसको। तो ये रूल है कि जो फर्स्ट फोर diphthongs हैं फर्स्ट टू जो diphthongs हैं वो फर्स्ट प्लेस वावल्स हैं, ठीक है। और जो थर्ड और फोर्थ diphthongs हैं ये थर्ड प्लेस वावल्स हैं। ऊपर वाले दोनों को हम लोग अबव the line लिखेंगे और नीचे वाले दोनों को हम लोग थ्रू the line लिखेंगे, ठीक है। बाय, टाई। अब आई, बॉय, इंजॉय, इसमें आई की साउंड आ रही है, इनमें आई की साउंड आ रही थी, इनमें आई का साउंड, आई आई की साउंड आ रही है। तो इसको भी हम लोगों ने अबव the line लिखना है, बी का स्ट्रोक सिंपल और साथ में आई का सिंबल। फिर है एंजॉय, एन का स्ट्रोक, जे का स्ट्रोक, सेकंड प्लेस वावल और यहाँ पे आई का सिंबल। फिर है आओ, काओ। ये यहाँ पे कुछ मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था इस चैप्टर में हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक का, तो यहाँ पे वो हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक वाला रूल जो अप्लाई हो रहा है, इसको हम लोग थर्ड प्लेस पे नहीं लिख लिख सकते। हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक जो होंगे उनको हम लोग ऑन the line ही लिखेंगे, तो इसको हम लोगों ने ऑन the line ही लिखना है। सिंपल के वाला स्ट्रोक और साथ में आओ का सिंबल। फिर है लाउड, थर्ड प्लेस पे लिखेंगे एल को, एल थर्ड प्लेस पे और फिर डी का स्ट्रोक साथ में आओ का सिंबल, लाउड। फिर है यू, यू जैसे कि ब्यूटी, ड्यूटी, इसमें यू की साउंड आ रही है ना, you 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 same like इस जैसी, तो इसलिए ब्यूटी ड्यूटी। बी का स्ट्रोक थर्ड प्लेस पे, टी का स्ट्रोक साथ में यू का सिंबल, ड्यूटी। डी का स्ट्रोक, टी का स्ट्रोक, then symbol लगा देना, ठीक है। और ये नीचे मैंने लिखा हुआ है फर्स्ट एंड सेकंड diphthong जो हैं वो first place first place vowels हैं और थर्ड और फोर्थ diphthong जो हैं वो थर्ड प्लेस वावल्स हैं, ठीक है। अब आगे इसने कुछ शॉर्ट फॉर्म्स बताई हैं इस चैप्टर में। हाँ, इसमें स्टार्ट में इसने एक सेंटेंस बताया यहाँ पे कि the four double vowels used in Pitman shorthand are, ये वही वाले आई, आई, आओ and you, as heard in the words I enjoy Gow's music. कि एक सेंटेंस ऐसा है जिसमें ये चारों diphthongs जो है ना, ये चारों diphthongs यूज हो रहे हैं। कौन सा है? I enjoy Gow's music.
आई भी औ आई आई औ यू, चारों diphthongs इसमें यूज़ हो रहे हैं, ठीक है। इससे आप लोग साउंड्स में वो डिफरेंस कर सकेंगे इस सेंटेंस के थ्रू, ठीक है। फिर आगे थोड़ी सी शॉर्ट फॉर्म्स बता दी हैं कि ये वाला आई हो या ये वाला आई हो आंख वाला, तो इसको हम लोग किस तरीके से लिखेंगे, अबव द लाइन ये वाला सिंबल, ठीक है। यही वाला सिम सिंबल उलट होगा लेकिन ऑन द लाइन होगा तो इसका मतलब होगा हाउ. वाई के लिए हम लोग सीधा एल जैसा स्ट्रोक लिखेंगे, सॉरी एल जैसा सिंबल, ठीक है। छोटा सा एल हम लोग अबव द लाइन लिखेंगे तो इसका मतलब होगा वाई। फिर जो सेमी सर्कल है वो अबव द लाइन होगा तो उसका मतलब होगा बियॉन्ड, और ऑन द लाइन होगा तो उसका मतलब होगा यू, ठीक है। अब ये वाले जो चार शॉर्ट फॉर्म्स हैं, ये दोनों और ये दोनों, इनमें कंफ्यूज नहीं होएगा, ठीक है। इन दोनों को आप लोग पेयर्स की सूरत में याद कर लें, विद, when, what, would, ठीक है। विद को हम लोग इस तरह से छोटा सा सी लिखेंगे अबव द लाइन, तो इसका मतलब होगा विद, और यही वाला सी हम लोग ऑन द लाइन लिखेंगे तो इसका मतलब होगा व्हेन. अब फिर उल्टा सी, उल्टा सी जब हम लोग अबव द लाइन लिखेंगे तो उसका मतलब होगा व्हाट, और उल्टा सी जब हम लोग ऑन द लाइन लिखेंगे तो उसका मतलब होगा वुड, ठीक है। तो इन दोनों को आप लोग चारों को पेयर्स की सूरत में याद रखने हैं, with, when, what, would. With when वाले जो हैं वो सीधे सी की तरह हैं और what would जो है वो उल्टा उल्टे सी की तरह, ठीक है। अब मी, एम वाला स्ट्रोक हम लोग अबव द लाइन लिखेंगे तो उसका मतलब होगा मी, और ऑन द लाइन हम लोगों ने लिखा था तो उसका मतलब था हिम। ये वाली शॉर्ट फॉर्म हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है। अब ओइंग, इंग वाला स्ट्रोक जो है वो अबव द लाइन लिखेंगे तो उसका मतलब होगा ओइंग, और ऑन द लाइन लिखेंगे तो उसका मतलब होगा थिंग। ये भी हम लोग पिछले पहले वाले लेक्चर्स में हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो बुक में चेक कर लें, बस इस चैप्टर में इतना ही दिया था। Diphthongs का बताया है, चारों diphthongs को discuss किए, फिर सारी एग्जाम्पल्स आप लोग इन, इनकी आप लोगों ने प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। और फिर आगे शॉर्ट फॉर्म्स बताई थी, ये भी आप लोगों ने याद करनी है, और इन दो एक्सरसाइजेस की प्रैक्टिस करनी है, एक्सरसाइज नंबर सेवनटीन और एटीन। तो इनकी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें। डिस्क्रिप्शन में मेरा Whatsapp नंबर मौजूद होता है, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग पूछ सकते हैं, ठीक है।
कल हम लोग फिर ये ज्वाइंट सॉरी कल हम लोग ये ज्वाइंट diphthongs पढ़ेंगे, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही था। अब यहाँ से नोटबुक से आप लोग ये ज़रा स्क्रीनशॉट ले लें समझने के लिए। और यहाँ से भी स्क्रीनशॉट ले लें। बस यही था आज का लेक्चर। इसका होमवर्क करके फिर आप लोगों ने मुझे जमा करवाना है, ठीक है। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।